हेलो गाइस तो कैसे हैं आप सब? आज हम करवा चौथ का व्रत और पूजा के बारे में बात करेंगे। तो हर किसी के यहाँ पे अलग अलग तरीके से पूजा होती है। कोई इसका ये नहीं है कि सबके यहाँ पे इसी तरीके से होती हो। तो मेरे यहाँ पे मनती नहीं थी, लेकिन मेरी शादी हुई तो मैं इसको मनाने लगी। तो मैं सबसे पहले क्या करती हूँ कि सुबह मैं नहा के मैं थोड़ा मतलब लेट ही काम ख़त्म करके एक दो बजे करीब नहा के फिर मैं पूजा का सामान इकट्ठा करके और ये करवा माता का और ये सब लगाती हूँ। तो सबसे पहले हमारे यहाँ पे गौर होती है तो मैं गौर का पूरा श्रृंगार करती हूँ, पूरा मेकअप। जैसे अपना करते हैं, चुंदरी उड़ाना गौर को, सिंदूर लगाना, बिंदी, महावर, नेल पेंट सब कुछ करती हूँ। ठीक है, उसके बाद ही मैं अपना श्रृंगार करती हूँ। तो मैं सबसे पहले तो फूल माला मैंने सबको पहना दी है तो एक ही माला मैंने सबके आगे कर दी है और फल रख दूँगी और मिठाई। तो मैंने भोले जी की मूर्ति रखी है और गणेश जी की रखी है और गौर को मानते हैं हम कि ये माता हैं तो ये गौर की पूजा भी हम करते हैं और कैलेंडर में तो है ही करवा माता। तो इस तरीके से अब मैं ये एक मिट्टी का करवा और एक जो तावे वाला होता है तो उसको इस तरीके से रख दूँगी और मैं दोनों में ये जो सीखें आती हैं ये लगा दूँगी। तो इस तरीके से दोनों में मैं लगा देती हूँ ये सीखें, ठीक है। इस तरीके से मैं पूरा कर दूँगी। फिर इसको करने के और साइड में, और हमारे यहाँ ये होता है, ये मीठा करवा होता है, ठीक है। इसमें कुछ ना कुछ भर के रखा जाता है और ये सास को दिया जाता है, सासू माँ को। तो मैं वो मीठा नहीं खाती हैं, बताशे कुछ भी भर के रख सकते हैं, तो वो नहीं खाती हैं, इसीलिए मैं ये अखरोट भर रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स मैंने उनसे, उन्हें अखरोट पसंद है तो मैंने इसीलिए अखरोट रखा है उसमें। और मैं शाम को फिर तैयार होके और पूजा कर रही हूँ। और मैंने बनाई है अठावरी, अठावरी से सबका भोग लगाया है। अब हम करवा बदलेंगे। तो करवा बदलने के लिए इस तरीके से करवा बदलना है कि एक दूसरे से करवा टकराए ना, और इसको सात बार बदल बदलेंगे। और मैंने मिट्टी वाले करवे के ऊपर फूल और घास रखी है, हरी घास, और एक दूसरे करवे के ऊपर चावल और फूल रखे हैं। हरी घास का मतलब होता है कि घर में हरियाली रहे, और खुशी रहे। तो इसीलिए रखी जाती है ये। तो इस तरीके से सात बार बदलेंगे और ये दोनों करवे एक दूसरे की जगह ले लेंगे मतलब इनकी जगह चेंज हो जाएगी जब आप सात बार चेंज करेंगे। और चेंज करते वक्त बोलेंगे, माता मुझे सुहाग दो, करवा माता मुझे सुहाग दो। इस तरीके से ये बदले जाएँगे बोलते हुए। ठीक है, फिर पढ़ेंगे कथा। तो मेरे पास बुक नहीं है, इसीलिए मैं कथा पढ़ रही हूँ कैलेंडर से ही। तो बस कथा पढ़ने के बाद फिर शाम को चाँद की पूजा होगी। बस ये।